इश्वर्या राय बच्चन अब तक फिल्म एदल है मुश्किल की हुई स्क्रीनिंग से दूर रही थी और बच्चन ने भी आश की इस फिल्म को भी बिल्कुल भी प्रमोट नहीं किया पर रिसेंटली आश अपने फिल्म की एक स्क्रीनिंग पर पहुँची तो जरूर लेकिन यहां वो अकेले ही नजर आई बच्चन फैमिली का कोई भी मेंबर एश्वर्या के साथ नजर नहीं आया खबर है कि करीना इन दनों अपने आने वाले बेबी के लिए नरसरी बनाने में इन्वॉल्वड हैं सैफ और करीना ने मुंबाई में लगभग 3,000 स्क्वेर फूट का एक घर लिया है जिसमें एक पर्टिकुलर एरिया में बन रही नरसरी में करीना पर्सनली इन्वॉल्वड हैं सैफ ली खन जो फिलाल अपनी नेक्स्ट शेफ की शूटिंग में बिजी हैं वो भी डिसमबर तक फ्री होकर अपना सारा टाइम वाइफ करीना को देना चाहते हैं